नमस्कार किसंद सात्यों स्वागत है आपका एक बाद फिर से मालवा की खेती यूटूब चैनल पर किसंद सात्यों मैं अपने अनुभूव इस चैनल के माज़न से शेयर करता हूँ आप सामने देख पा रहे हैं अपने मोबाइल के स्किन पर यह है मेरे फिम की फसल लगबग हो चुकी है 45 से 50 दिन के बीच में और मैंने इस पे एक स्प्रेक कर दिया है तीस दिन की अवस्ता में लेकिन किसंद सात्यों अब की बार कुछ मोसमी ऐसा है कि एक तो रोग जादा आ रहे हैं और शिरुवात में बहुत सर किसंद पर यह तो अफिम के पोदे भी सही तरीके से नहीं जमें हैं उन्हें तीन से चार बार दानों का चिटकाव करना पड़ा खेतों में अफिम पोदे जमाने के लिए और फिर उनके जो पोदे हैं वो छोटे बड़े हो गए हैं तो बहुत सार किसंद पर यह तो पहले के पोदे उकाड़ के अपने फसल को बराबर करना पड़ा और अब जो इस परकार के रोग दिखने को मिल रहे हैं आपको इसे कोडिया रोग बोलते हैं किसंद साथियों इ के नीचे फपुंदी हैं इस प्रकार के पोदों को आपको अपने खेट से जल्द से जल्द हाटा देना है और उखाड़ते समय एक बात का ध्यान रखें आप कि इन हातों से आप स्वस्त पोदों को नचुएं इनको उखाड़कर एक पॉलितिन की तेली में भलें साउधानी स से और उन्हें दूर ले जाकर जमीन में कड़ा खोद कर दफना दे क्योंकि यह जो फपुंदी किसंसत्यूं यह आप हातों में लग जाएगी और इनसे स्वस्त पोदों को छुएंगे तो हो सकता है कि उन पोदों में भी लग जाए और यह बीमारी उन्हें भी अपना शिक से हिंदी में हम काली मस्जी बोलते हैं या मरदूरोमिल असीता भी इसका नाम है इसके बिन बिन लक्षण हमें अलालत पसलों में देखने को मिलते हैं अफिम की पसल में इस परकार से लक्षण देखने को मिलते हैं साथ यसाथ पतों पर काले धब्बे भी पढ़ते हैं और तो यह रोक अपना तीवर परकौप दिखाता हैं और बड़ी तेजी से अफिम के बोजे खराब होने लगते हैं तो जो बादल होते हैं वो अफिम की फ़सल के सबसे बड़े दुश्मन होते हैं इस समय और किसान सत्यों यह रोक तीन परकार से फेलता हैं पहला है बीज जनित दूसरा है भूमी जनित और तीसरा वातान दुवारा निर्मित मौसम में परिवर्तन होने से तो सबसे पहले हमें स्वस्त बीज लेना हैं और उसे हमेशा उप्चारित करके बोना आएं और जब भूमी जनित उप्चार के बाद आती हैं कि बहुत सारे किसरन भाई क्या करते हैं, कि जो अपने अफिम फसल के अंतियम रूशेश होते हैं, जिसे हम अपनी aclesी बाहिशा में बोईला बोलते हैं, और ख़डी बोली में बात करें तो अफिम की काड़ी बोलते हैं, इनको रोटाइवटर से मिट्टी में मिला देते हैं.. इस बरसकार से किसान भाई जो करते हैं वो जो हमारे अफिम की फसल जो अवशेश हैं उन पे लगे हुए फपुंदी को एक नए बीज की रूप में अपने जमीन में मिला देते हैं जिससे की जो बिजानों होते हैं फंगस के वो अगली फसल के लिए हमारी जमीन में मिलता है मोसम उनको वो अपनी फसल पे परकट हो जाते हैं रोग द्वारा तो किसान सत्यों इस बात को आपको ध्यान रखना है अंतिमाश्यों का निप्टर आपको अच्छी तरह से करना है इनको खेतों में ना मिला है रही बात भूमी उप्चार की तो इसके लिए आपको अपने अपिम की पसल में दूसरी या तीसरी सिचाय में आपको पंजी साइड की ड्रेंजिंग गणना है इसके लिए आप कार्बेंड रेंजायम प्लस में को ले सकते हैं बायर कमपनी का फोलिकुल ले सकते हैं या थापितनाइट मिधाईल आता हैं जिसे रोकों के नाम से जानते हैं वो भी ले सकते हैं वर इसके साथ में अभी क्या होता है सवस्ता में ख årh दों को कैटो देती हैं तो उसकी नींतरं के लिए हम ले सकते हैं यहां तो बनजि साइड ले रहे इसको पानी के या आप इनको यदि कोई खाद वाद दे रहे हैं तो उनके साथ मिला कर भी खेट में शीटक के सिचाए कर सकते हैं तो इस परकार से दो दो परकार से तो नियनतर्ण हो गया है लेकिन अब तिसरा नियनतर्ण करना है वाता और निर्मित बिमारी होगा किसन साथियों मुसम में अचानक परीवटन होने के कराण से भी बहुश सारी बीमारी हमाली फ़सलों में लग जाती हैं उसका नियनतर्ण हम स्प्रे के जरिये दुआरा कर सकते हैं तो चुखिके किसन साथियों में अपने अनुभवक शेर करता हूँ तो मैंने आपको बताया था कि मैंने पहला एस्प्रेय रिडो मेल यानी टेक्निकल में इनको यह प्लस मेटाल एक जिलका किया था तो क्योंकि किसान साथ यह एक ही रसाइन का आपको बार बार प्रियोग नहीं करना है एक यी बीमारी को कंट्रोल करने के लिए बादार में आपको अलग अलग टेक्निकल मिल जाते हैं तो मैंने ये ये यूस कर लिया है यदि आपने एक भी स्प्रे नहीं किया तो आप ये डो में यूस कर सकते हैं अपर किसाँ साच grandma आपको उसी टेक्निकल का दोबारा परियोग नहीं करना है इस बात को आपका ध्यान रखना है अब जो मैं परियोग कर रहा हूँ कौन से है वो केमिकल वो मैं आपको बता देता हूँ आप भी दूसरे टेक्निकल ले सकते हैं चाहे तो ये भी ले सकते हैं चाहें दूसरे ले सकते हैं यदि आपने पहले दूसरे ले लिए तो आप रिड़ो मिल ले सकते हैं लेकिन किसान साथियों फसल बहुत छोटी है अभी बहुत पावर वाले फंजी साइड ना लें क्योंकि यह आ गया चलकर आपको नुक्सान कर सकते हैं फिर एक समय इसा हैग किसन साथियों दूसरा इस्प्रे के रूप में मैं ले रहा हूँ बायर कंपनी का एंट्राकॉल कॉंट्रेक्ट फंजी साइट सोग्राम की मात्रा में साथ ही साथ इसके लूँआ एक में सिस्टेमेटिक फंजी साइट जो कि है एलिट यह भी सोग्राम की मात्रा में दोनों परकार्स से काम करेगा फंदी साइट एक इंट्रोल कॉंटेक्ट और एक इलिट सिस्टेमेटिक साथ ही ले रहा हूं में माहोर मच्छर के लिए एक कीड़नाशक जो है थाई मेक्जम पची डव्यूजी जो छे ग्राम है तीन टंकिंग हिसाब से मैंने लिया है 20 लिटर का मैं मेरे स्प्रेयर हैं तो आपके 15 लिटर का है तो आपको चार टेंग करना है और निथा तीन टेंग करना यह है बायुटा जो एक ट्रानिक है समुद्री शेवाल से निर्मित क्योंकि शुक्ष्मुत तत्वों से भरबूर है इसका हमें प्रियोग करना है 100 ग्राम की मातरा में इसको हमेशा उपर से आपको डालना है यानि जब आप दवाई का गोल और पानी टंकी में भल लें उसके बाद जब आप इस टानिक को मिला के डंडे से अच्छे हिला के फिर आपको एक समान स्प्रे करना है किसन सत्यू जो दवाईया है वो काफी महेंगी है तो आपको इन पहले आधी टंकी पानी की भरने के बाद आपको दवाई का अवश्चता अनुस्तार गोल टंकी में डालके बाकी आधी टंकी पानी की फिर से बढ़ देना है फिर टानी डालके आपको डंडे से अच्छे हिला कर फिर आप दवाईया का इस्प्रे कर सकते हैं किसन सत्यू द तो आप इसमें चाहर टंकी कर सकते हैं किसी भी अवस्ता में किसान भाई पाने कम न लें दवाए अधिक डाल के टंकी की संख्या की मात्रा कम न करें आपकी पसल को नुक्सान हो सकता है तो किसान साथ क्यों ये थी डाउनियो मंडियो कारी मस्सी क्या कोमल फपुंदी रोग की पूरी जनकारी और उसके निद्रान के बारे में तो उम्मिद करता हूँ आपको पसंद आई होगी और यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजेगा अन्य किसान में तो की तो में उनको शेयर जरूर कीजेगा इसी ही बेहुमूल ये जनकारी पाने के लिए चैनल को सस्क्राइब कीजेगा फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए जनकारी साथ तब तक के लिए जय हिंद जय जवान जय किसान आप सुष्ट रहे और आपकी पसल सुष्ट रहे इसी कामना करता हूँ जय हिंद